नमस्कार स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल कोकवीत लीला खत्री पे बहुंत सारी टेश्टी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्स्राइब करें आज हम बनाएंगे आम पन्ना आम पन्ना बनता है कच्ची केरी से जैसे कि हम सब को पता है केरी गर्मियों में मार्केट में खुब मिलती है गर्मियों में आम पन्ना पीना हमारे सरीद के लिए बहुत ही फाइदे मंद है चलिए बनाते हैं आम पन्ना आम पंदना बनाने के लिए हमें चाहिए कच्ची केरी डई-्सो ग्राम, एक कप फुदिना की पतियां और चिन्नी 500 ग्राम नमक एक टेबल स्पून, काला नमक एक टेबल स्पून, बुना और पिशा हुआ जीरा एक टेबल स्पून, पिस्टी काली मित्च एक टी स्पून और उसमें डाले करीब अंदाज से देर सो ग्राम जितना पानी थोड़ा हिला के एक ढकन से इसे ढक ले इसे थोड़ी देर के लिए पकने दे हमने इसे ड़के आठ दस मेट तक पका लिया है अब ये अच्छे से बग गया है गर्मियों में आम पन्ना पिने के कई फायदे होते हैं गर्मियों के मोसम में ये हमारे सरीर को सितल और हाइडर्ड रखता है आम पन्ना पिने से आप लू की चपेट में आने से बच सकते हैं आम और केरी में विटामिन ए वहुत अच्छी मात्र में होता है पतिया मिस्रन ठंडा हो चुका है एक मिक्सी का जार ले उसमें उबली हुई केरी डाले पतियां पानी डाले और स्मूद पेस्ट बनने तक पिस ले यह कुछ इस तरह दिखेगा एक बर्तन में हम डालेंगे चिन्नी और अंदाजा 200 ग्राम पानी इसको उबाल ले इसको हमने 5-6 मिनिट तक पकाना है अब यह तयार है इसमें हम केरी की पेस्ट को डाल देते हैं इसको अच्चे से मिला ले और 5-7 मिनिट तक पकाएं देखिए इसका रंग बदल गया है अब हम इसमें डालेंगे नमक काला नमक जीरा और काले मिर्च इन सब को हम अच्चे से मिला लेते हैं अब हम गेस बन करके इस पेस्ट को ठंडा होने देंगे पेस्ट में हम डालेंगे एक निम्बू का अरस और अच्चे से मिला ले अब एक छनी लेके हम यह पेस्ट को ठान लेते हैं ताकि अगर इसमें कोई आम का जाला हो तो वो निकल जाई इस पेस्ट को अब हम एक साब एक टाइट जार में डालेंगे यह आसाने से दो तिन महिने तक खराब नहीं होगा आम पन्ना बनाने के लिए एक गलास में हम डालेंगे दो टेबल स्पून आम पन्ना पेस्ट और देर सो ग्रम पानी इससे एक तमच की साहिता से अच्छे से मिक्स कर लें इसमें डालें थोड़ी आइस क्यूब गारनी सिंग के लिए पुदेने की पतिया और एक स्लाइस निम्बू की आप तैयार हैं बहुत ही तेस्टी सेहत मंद और रिफ्रेसिंग आम पन्ना एना बहुत रिफ्रेसिंग मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और सेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कोमेंट्स बोक में अपने कोमेंट्स लिखें फिर से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ हेवे गुड़ डे